हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Princewood Education में। आज की इस क्लास में हम आपको शैक्षिक निर्देशन के उद्देश्य, उनके विशिष्ट कार्य, सिद्धांत और प्रक्रिया के बारे में बताएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं शैक्षिक निर्देशन के उद्देश्य के बारे में। व्यक्ति के शैक्षिक परिवेश एवं उसमें प्राप्त संभावनाओं, उपेक्षाओं एवं विशेषताओं से शैक्षिक निर्देशन का संबंध होता है। शिक्षा क्या है? एक व्यापक प्रक्रिया है। इसके माध्यम से व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन किया जा सकता है, क्योंकि शिक्षा ही एक ऐसा माध्यम है जिसके माध्यम से व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन किया जाता है। बालक के व्यवहार में परिवर्तन करने हेतु विभिन्न विधियों का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि सभी बालक सभी दृष्टियों से समान नहीं होते हैं, क्योंकि प्रत्येक बालक जो होता है वो एक दूसरे से भिन्न होता है, उनमें विभिन्नताएं पाई जाती हैं। इसी कारण आज शैक्षिक निर्देशन की आवश्यकता को अधिक अनुभव किया जा रहा है। शैक्षिक निर्देशन के निम्नलिखित उद्देश्य प्रतिपादित किए गए हैं। पहला है, विद्यार्थियों को अपनी योग्यता, प्रवणता एवं रुचि के अनुसार पाठ्यक्रमों के चयन में तथा उनके लिए अपेक्षित तैयारी में सहायता करना। दूसरा है, छात्रों को राष्ट्रीय एवं राज्य स्तरों पर आयोजित विभिन्न प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु अपेक्षित तत्परता व तैयारी के संबंध में आवश्यक सूचनाएं प्रदान करना। थर्ड है, स्व अध्ययन की विधियों को प्रयुक्त करने में छात्रों की सहायता करना। नेक्स्ट है, विद्यार्थियों को अधिकाधिक आत्मबोध कराना। आत्मबोध कराना मतलब होता है कि वो अपनी जो क्षमताएं हैं, योग्यताएं हैं, रुचियां हैं, उनके बारे में जान सकें। ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि छात्रों के विभिन्न स्तरों पर पाई जाने वाली शिक्षा व्यवस्थाओं, पाठ्यक्रमों एवं विभिन्न विषयों के संबंध में जानकारी देना। नेक्स्ट है, विद्यालय के नवीन परिवेश से सामंजस्य स्थापित करने, विषयों, पाठ्येतर क्रियाओं, उपयोगी पुस्तकों, रुचियों के चयन करने, अध्ययन की उत्तम आदतों का विकास करने, भिन्न भिन्न विषयों में संतोषप्रद उन्नति करने, छात्र वृत्तियों के संबंध में आवश्यक सूचनाएं प्रदान करने एवं विद्यार्थियों से परस्पर मधुर संबंध स्थापित करने में सहायता प्रदान करना। नेक्स्ट पॉइंट है, छात्रों को नवीन पाठ्यक्रमों, नवीन शिक्षण पद्धतियों, नवीन शिक्षा नीतियों एवं अधिगम के साधनों के बारे में पर्याप्त एवं आवश्यक सूचनाएं प्रदान करना। तो शैक्षिक निर्देशन के उपरोक्त उद्देश्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि शैक्षिक निर्देशन का मुख्य उद्देश्य विद्यार्थियों में अपेक्षित संवेदनशीलता एवं जागरूकता उत्पन्न करना है, जिससे वे उपयुक्त एवं उचित प्रकार के अभिकरणों, संसाधनों एवं अधिगम लक्ष्यों का चयन स्वयं ही कर सकें।
नेक्स्ट टॉपिक है आपका शैक्षिक निर्देशन के विशिष्ट कार्य। शैक्षिक निर्देशन के मुख्य रूप से चार कार्य हैं जो परस्पर संबंधित होते हैं। पहला है विद्यार्थियों की रुचि, क्षमता एवं साधनों के अनुरूप शिक्षा की योजना बनाना और समुचित पाठ्यचर्या तथा पाठ्यक्रमों का चयन करने में विद्यार्थियों की सहायता प्रदान करना। नेक्स्ट है वर्तमान विद्यालय स्तर से ऊपर तथा पृथक छात्रों की शैक्षिक संभावनाओं का ज्ञान करने में विद्यार्थी की सहायता करना। नेक्स्ट पॉइंट है छात्र को शैक्षिक कार्यक्रम में समुचित प्रगति करने में सहायता प्रदान करना। नेक्स्ट पॉइंट है शिक्षण संस्थाओं के कर्मचारियों, प्रशासनिक प्रबंध तथा आवश्यक पाठ्यचर्या संबंधी परिवर्तनों हेतु सुझाव देना, जिससे विद्यार्थियों की आवश्यकताओं को उत्तम प्रकार से पूर्ण किया जा सके तथा प्रगति समुचित रूप से हो सके। अब नेक्स्ट टॉपिक है आपका शैक्षिक निर्देशन के सिद्धांत। शैक्षिक निर्देशन के प्रमुख सिद्धांत निम्नलिखित हैं। पहला है निर्देशन समस्त छात्रों को उपलब्ध होना चाहिए। इसमें बताया गया है कि निर्देशन जो है, निर्देशन सेवाएं हैं केवल चयनित विद्यार्थियों को ही प्रदान नहीं करनी चाहिए, वरन ये सेवाएं समस्त छात्रों को उपलब्ध होनी चाहिए। तभी निर्देशन प्रदाता अपने उद्देश्यों में सफल हो सकता है। जिस भी विद्यार्थियों में निर्देशन कार्य चल रहा हो, उस विद्यार्थियों में निर्देशन सेवाओं को इस प्रकार संगठित किया जाना चाहिए जिससे कोई भी छात्र जो हो वो वंचित ना रह जाए। सेकंड पॉइंट है समस्या का समाधान प्रारंभ में ही होना चाहिए। यदि किसी विद्यार्थी की निर्देशन से संबंधित कोई समस्या उत्पन्न होती है, मतलब कोई भी विद्यार्थी है अगर उसको निर्देशन से संबंधित कोई भी समस्या उत्पन्न होती है तो उसकी समस्या का समाधान तत्काल ही कर देना चाहिए, जिससे समस्या का रूप गंभीर ना हो सके। ठीक है, इसमें बताया गया है कि जो समस्या उत्पन्न हो रही है उसका जो निदान है वो तत्काल ही कर देने से जो समस्या है गंभीर रूप धारण नहीं करती है, मतलब विस्तृत नहीं होती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है प्रमापीकृत परीक्षाओं को प्रयुक्त किया जाए। विद्यार्थियों द्वारा विद्यालय में प्रवेश लेने पर उन पर प्रमापीकृत परीक्षाओं का प्रशासन किया जाए। इन प्रमापीकृत परीक्षाओं से प्राप्त परिणामों के आधार पर विद्यार्थी की किस पाठ्यक्रम में सफलता के बारे में भविष्यवाणी की जा सकेगी। इसके अतिरिक्त आने वाले समयों पर भी यदि इन परीक्षाओं का प्रयोग किया जाए तो उत्तम होगा। नेक्स्ट पॉइंट है समुचित एवं संबंधित सूचनाओं का संकल्प किया जाए। पर्याप्त मात्रा में समुचित एवं संबंधित सूचनाओं के संकलन के अभाव में शैक्षिक एवं व्यावसायिक निर्देशन प्रदान करना असंभव है।
सफल निर्देशन प्रदान करने के लिए पर्याप्त सूचनाओं को संकलित करना आवश्यक होता है। ठीक है, इसमें बताया गया है कि अगर सफल निर्देशन चाहिए, सफल निर्देशन करने के लिए जो पर्याप्त जो सूचनाएं हैं उनको संकलित करना आवश्यक होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, छात्र का निरंतर अध्ययन किया जाए। निर्देशन कहाँ तक सफल हुआ, छात्र का निरंतर अध्ययन किया जाएगा मतलब क्या है कि जो निर्देशन प्रदान किया गया है तो निर्देशन कहाँ तक सफल हुआ है यह ज्ञात करने के लिए विद्यार्थी का व्यवसाय में लग जाने के उपरांत भी उसका सतत, सतत मतलब क्या होता है, लगातार, कंटिन्यूअसली अध्ययन करना अधिक आवश्यक है। अपने व्यवसाय में विद्यार्थी ने सफलता प्राप्त की है अथवा नहीं, मतलब जिस व्यवसाय को विद्यार्थी ने चयनित किया है, चयन किया है उसका, क्या उसमें उसको सफलता प्राप्त हुई है अथवा नहीं, इन्हीं बातों से निर्देशन की सफलता अथवा असफलताओं का ज्ञान हो जाता है। अतः व्यवसाय में लगे हुए छात्रों की सफलता तथा असफलता का अध्ययन करना भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। अनुगामी सेवाओं का उपयोग होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, विद्यालय एवं अभिभावकों के मध्य गहन संबंध स्थापित करना। शैक्षिक निर्देशन का एक अन्य महत्वपूर्ण सिद्धांत यह है कि विद्यार्थियों के विद्यालय एवं जो अभिभावक है उनके मध्य, विद्यालय एवं अभिभावक के मध्य गहन संबंध स्थापित किया जाए। नेक्स्ट टॉपिक है शैक्षिक निर्देशन की प्रक्रिया। शैक्षिक निर्देशन का अर्थ, प्रकृति, क्षेत्र तथा आवश्यकता का अध्ययन करने के बाद यह प्रश्न उत्पन्न होता है कि विद्यार्थियों को शैक्षिक निर्देशन किस प्रकार प्रदान किया जाए। साधारणतः निर्देशन प्रदाता को शैक्षिक निर्देशन प्रदान करते समय निम्नलिखित सोपानों का अनुसरण करना पड़ता है। पहला क्या है? प्रारंभिक वार्ता। दूसरा क्या है? प्राथमिक साक्षात्कार। तीसरा है छात्र की सामाजिक, आर्थिक तथा सांस्कृतिक परिस्थिति का अध्ययन। चौथा पॉइंट है मनोवैज्ञानिक परीक्षण। पांचवा पॉइंट क्या है? विद्यार्थियों की शैक्षिक पृष्ठभूमि का विश्लेषण। छठवां पॉइंट है स्वास्थ्य परीक्षण। सातवां पॉइंट है अंतिम साक्षात्कार। इसके बाद क्या पॉइंट है? पार्श्व चित्रों को निर्मित करना। नेक्स्ट पॉइंट है सम्मेलन का आयोजन। 10वां पॉइंट है आलेख लिखना। 11वां पॉइंट है अनुगामी सेवाएं। तो पहले पढ़ लेते हैं इनके बारे में क्या क्या लिखा हुआ है। प्रारंभिक वार्ता। प्रारंभिक वार्ताओं के माध्यम से निर्देशन जो प्रदाता होता है, निर्देशन प्रदाता मतलब क्या होता है? निर्देशन देने वाला, प्रायः सामूहिक रूप में वार्ता करता है। वार्ताओं के निरंतर ही वह विद्यार्थियों को जो शैक्षिक निर्देशन है उसके महत्व के बारे में बताता है, उसकी आवश्यकताओं के बारे में बताता है, उसकी उपयोगिता के बारे में बताता है। मतलब जब वार्ता होती है तब वो विद्यार्थियों को जो निर्देशन प्रदाता है वो शैक्षिक निर्देशन के महत्व के बारे में बताता है, शैक्षिक निर्देशन की आवश्यकता के बारे में बताता है और उसकी उपयोगिता के बारे में जानकारी प्रदान करता है, जिससे छात्र जो होते हैं, मतलब जो विद्यार्थी हैं, वो निर्देशन के लिए स्वयं ही उत्सुकता उत्पन्न हो जाती है उनमें। ठीक है, विद्यार्थियों को निर्देशन निर्देशन के लिए स्वयं ही उत्सुकता उत्पन्न हो जाती है तथा विद्यार्थी को निर्देशन के लिए तैयार करने के उपरांत निर्देशन प्रदान करना सहज हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है प्राथमिक साक्षात्कार। प्रारंभिक वार्ताओं के तुरंत बाद ही, जब प्रारंभिक वार्ताएं हो जाती हैं उसके तुरंत बाद ही विद्यार्थियों का वैयक्तिक रूप से साक्षात्कार किया जाता है, जिससे विद्यार्थियों एवं निर्देशन कर्मचारियों के मध्य सौहार्द स्थापन में सहायता मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट है छात्र की सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक परिस्थिति का अध्ययन। प्राथमिक साक्षात्कार के उपरांत सेवार्थी की सामाजिक, आर्थिक, सेवार्थी मतलब क्या हुआ, छात्र हो गया, ठीक है, छात्र या छात्राएं, सेवार्थी की सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि तथा उससे संबंधित विशेषताओं की जानकारी प्राप्त की जाती है। सेवार्थी की सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक स्थिति का अध्ययन करने हेतु सामाजिक, आर्थिक स्तर मापने का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है मनोवैज्ञानिक परीक्षण। मनोवैज्ञानिक परीक्षण के अंतर्गत सामान्य बुद्धि एवं विशिष्ट बुद्धि, रुचि, अभिरुचि, उपलब्धि एवं व्यक्तित्व का मापन तथा मूल्यांकन किया जाता है। इन सभी के मापन एवं मूल्यांकन हेतु प्रमाणिक परीक्षाओं का उपयोग भी किया जाता है। इसमें बताया गया है कि मनोवैज्ञानिक परीक्षण के अंतर्गत क्या क्या आते हैं, सामान्य बुद्धि, विशिष्ट बुद्धि, रुचि, अभिरुचि, उपलब्धि एवं व्यक्तित्व का मापन तथा मूल्यांकन किया जाता है। इन सभी के मापन एवं मूल्यांकन हेतु प्रमाणिक परीक्षाओं का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है विद्यार्थियों की शैक्षिक पृष्ठभूमि का विश्लेषण। इस सोपान के अंतर्गत इन बातों का अध्ययन किया जाता है कि छात्र ने किन किन विद्यालयों में अध्ययन किया है, छात्र का शैक्षिक आलेख किस प्रकार का रहा है, कौन कौन सी पाठ्य सहगामी क्रियाओं में उसने भाग लिया है इत्यादि। नेक्स्ट पॉइंट है स्वास्थ्य परीक्षण। स्वास्थ्य परीक्षण के आधार पर सेवार्थी रोगों, विकारों तथा अस्वस्थताओं इत्यादि के संबंध में जानकारी एकत्र की जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका अंतिम साक्षात्कार। इस सोपान का उद्देश्य निर्देशन कार्यकर्ताओं द्वारा सेवार्थी के विषय में शेष आवश्यकता सूचनाओं के संबंध में जानकारी प्राप्त करना तथा उनकी शंकाओं का समाधान पूछताछ द्वारा करना है। नेक्स्ट पॉइंट है पार्श्व चित्रों को निर्मित करना। सेवार्थी के संबंध में समस्त आवश्यक सूचनाओं को एकत्रित करने के उपरांत उसकी विशेषताओं का सूचक पार्श्व चित्र का निर्माण किया जाता है। पार्श्व चित्र को देखकर ही सेवार्थी की यथास्थिति के संबंध में जानकारी प्राप्त की जा सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है सम्मेलन का आयोजन। यहाँ सेवार्थी का मतलब क्या है, छात्र या छात्राओं से, या विद्यार्थी बोल सकते हैं उसको, ठीक है। सेवार्थी के संबंध में एकत्रित समस्त सूचनाओं तथा बनाया गया आलेख, बनाया गया आलेख मतलब क्या हुआ, जो पार्श्व चित्रों को निर्मित किया गया है, ठीक है, बनाया गया आलेख निर्देशन कर्मचारियों के सम्मेलन में विश्लेषण व विचार विमर्श के लिए प्रस्तुत किया जाता है। शैक्षिक दृष्टि से सम्मेलन में हुई परिचर्चा का भी विशेष महत्व होता है। नेक्स्ट पॉइंट है आलेख लिखना।
इस सोपान में निर्देशन कार्यकर्ताओं के सम्मेलन के परिणामों को एक विशिष्ट प्रतिवेदन के रूप में लिखा जाता है, ठीक है। तथा प्रतिवेदन की जो एक एक प्रतिलिपि होती है वो जो सेवार्थी होता है, जो विद्यार्थी होता है, उसके अध्यापक या अभिभावक को दी जाती है, ठीक है। उसकी एक एक प्रतिलिपि किसको दी जाती है? अध्यापक और अभिभावक को दी जाती है। इस प्रतिवेदन के आधार पर ही सेवार्थी अपनी आवश्यकता के अनुसार आगे के लिए या भविष्य हेतु योजनाएं निर्धारित करता है। मतलब इस प्रतिवेदन के आधार पर ही यह तय होता है, जो विद्यार्थी होता है वो यह तय करता है कि मुझे आगे के लिए कौन सी योजनाएं बनानी है। नेक्स्ट है अनुगामी सेवाएं। अनुगामी सेवाएं को हम अनुवर्ती सेवाएं भी कहते हैं। अनुवर्ती कार्य के द्वारा निर्देशन प्रदाता अपनी रिपोर्ट के अनुसार सेवार्थी द्वारा लिए गए निर्णयों एवं कार्यों की समीक्षा करता है तथा यह ज्ञात करता है कि उनका निर्देशन कितना प्रभावशाली रहा है। तो इन सोपानों में शिक्षा निर्देशन की प्रक्रिया संपादित होती है तथा यह प्रक्रिया समन्वित रूप से सेवार्थी के लाभार्थ हेतु सतत रूप से चलती रहती है, निरंतर रूप से चलती रहती है। तो हमने क्या क्या पढ़ा? हमने पढ़ा शैक्षिक निर्देशन के उद्देश्य पढ़े, शैक्षिक निर्देशन के विशिष्ट कार्य पढ़े, उनके सिद्धांत पढ़े, उनकी प्रक्रियाएं पढ़ी। तो इस तरह से हमने शैक्षिक निर्देशन की प्रक्रिया, सिद्धांत, उद्देश्य तथा विशिष्ट कार्य पढ़े। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ाएंगे। बीएड एंड CTET की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।